तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें बेसिकली क्या है कि at what distance from the centre of moon, इसको मैं, ये जो छोटा गोला है इसको मैं मून मानता हूँ और इसका मास एम मानता हूँ। कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई मुसीबत, कुछ नहीं। At what distance from the center of moon the strength of gravitational field of earth moon is zero. चलो मान लेते हैं ये एक खास यूनिक पॉइंट है जहां पर नेट फोर्स क्या हो गया है, जीरो हो गया है। तो ये जो नेट फोर्स है वो जीरो के बराबर है। The earth assume to be इतना 81 times the mass of the moon, मतलब जो अर्थ है इसका जो मास है, मास ऑफ अर्थ, वो 81 टाइम्स है यार, 81 टाइम्स मतलब eta times mass of moon. कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं है। And the distance between the centre of this planet n times greater than radius of earth. मतलब ये हुआ, क्या कह रहे हैं कि अगर अर्थ की रेडियस आर है तो इनके बीच का जो डिस्टेंस है, ये वाला डिस्टेंस, इनके बीच का जो डिस्टेंस है, दिस डिस्टेंस, वो जो डिस्टेंस है, ये, ये जो डिस्टेंस है वो एन आर के इक्वल होगा। This distance equal to N R, ठीक है। तो अब मून से ये कह रहे हैं कि मून से वह डिस्टेंस कहाँ, कितना दूर है जहाँ पर नेट फोर्स न्यूट्रल पॉइंट और नेट फील्ड जीरो है। ऐसे पॉइंट को प्यारे बच्चों न्यूट्रल पॉइंट बोलते हैं फिजिक्स में, जहाँ पर नेट फोर्स या फील्ड जीरो होता है, ठीक है। बात आ रही है समझ में। तो मान लेते हैं यहाँ मून के सेंटर से एक्स डिस्टेंस पे है, तो ये वाला जो डिस्टेंस है वो कितना है, तो ये है भाई, ये है eta times R minus x, eta times R, ना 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 नो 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 ना बाबा ना, तो N R, N R minus X, N था ना, मास ईटा टाइम्स आर, और एन एक इंटीजर है जिसकी वैल्यू, एन की वैल्यू 60 है, और ईटा एक इंटीजर है जिसकी वैल्यू 81 है। चलो, तो ये बात तो आपको बेहतर तरीके से समझ में आ ही गई होगी कि कहाँ पर जो नेट फोर्स है या नेट फील्ड है वो जीरो के बराबर हो रहा है। तो हमें x की कैलकुलेशन करनी है, तो चलो x की कैलकुलेशन कर लेते हैं, बहुत आसान है भाई। अरे भाई नेट फोर्स यहाँ पे जीरो हो रहा है, तो नेट फोर्स जीरो हो रहा है तो इस पॉइंट पर जो जितना अट्रैक्शन इधर मून का होगा उतना ही अट्रैक्शन इधर अर्थ का होगा।
तभी तो नेट फोर्स और फील्ड इस पॉइंट पे जीरो हो रहा होगा। तो ये F1 है और ये F2 है। और यहाँ पर अगर मैं कोई पॉइंट मास रख देता हूँ, चलो कोई पॉइंट मास रख दिया जिसका नाम है एम नॉट, अगर मैं यहाँ एम नॉट रख दिया तो उसको जो मून है वो इक्वल फोर्स से खींचेगा और अर्थ भी इक्वल फोर्स से खींचेगा, तो उस पर जो नेट फोर्स है वो ज़ीरो आएगा। तो नेट फोर्स अगर ज़ीरो आएगा तो इसका मतलब ये हुआ कि G mass of the moon और mass of the particle M naught over X का स्क्वायर, ये मून का अट्रैक्शन बराबर होगा अर्थ के अट्रैक्शन से। G mass of the earth, mass of the earth eta times M और mass of the particle M naught divided by integer N minus X का होल स्क्वायर। बड़ा मज़ा आया, एम नॉट एन एम को काट दिया तो बहुत खुशी हुई होगी, अंदर से अंतरात्मा खिल गया होगा। चलो तो यहाँ से इसको सॉल्व करो, इसको सॉल्व करना बच्चों का खेल है, आप नॉन मेडिकल के हो, मेडिकल को है नहीं, चिल्लाओगे। एम ने एम को ख़त्म कर दिया, तो यहाँ से तुम अगर देखोगे और यहाँ ने कैपिटल जी को कैपिटल जी को भी नहीं छोड़ा, तो ये ये भी ख़त्म कर दिया। इसका मतलब ये हुआ कि फाइनली जो एक्सप्रेशन बनेगा वो N integer R minus X का होल स्क्वायर बराबर होगा इंटीजर, हा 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 हा। तो ये जो इंटीजर है यहाँ मास ईटा टाइम्स था, तो ईटा टाइम्स एक्स का स्क्वायर। तो अब एक काम करते हैं, यहाँ से, यहाँ से इस इंटीजर को मैं लिख सकता हूँ N R minus X is equal to under root eta और एक्स ये। तो अब हमें तो चाहिए एक्स बाई, तो एक काम करते हैं N integer R is equal to X और, अ, इंटीजर प्लस वन एक बराबर आ जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि x की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी एन आर और ये इसकी वैल्यू आ जाएगी eta plus one under root. तो finally this is the final solution of this problem. तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा, बहुत मज़ा आया होगा। अब एक काम करो, सारी वैल्यू रख दो, पुट ऑल दी वैल्यू, सारे वैल्यू रख दो, खुद सोल्यूशन मिल जाएगा। तो देखो यार, मेरा वीडियो अच्छा लगता है मेरे प्यारे बच्चों तो मुझे सपोर्ट करो यार, आपके प्यार और सपोर्ट की हमें ज़रूरत है। और thanks for watching this video, bye bye, take care, अपना बहुत ख्याल रखो।